Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों आज के Video में देखेंगे टाइम, स्पीड और डिस्टेंस के प्रश्न। ठीक है, अच्छे प्रश्न है और GROUP D में ये प्रश्न आपको बहुत मदद करेंगे, तो पूरा Video देखिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न है, एक स्कूटर सवार चौवन किलोमीटर पर घंटा की चाल से एक मिनट में कितनी दूरी तय करेगा? एक मिनट की पूछ रहा है, ठीक है, याद रखना ये तो एक घंटा में चौवन किलोमीटर है, एक घंटा में ये चौवन किलोमीटर है, तो एक मिनट में कितनी दूरी तय करेगा? देखिए मैं आपको अच्छे से बता दूं, जब आपको यूनिट अलग अलग दी जाए तो आपको सबसे पहले यूनिट को समान कर लेना है। जैसे कि यहाँ पर जो यूनिट है वो घंटा है, आवर में है, और यहाँ पर मिनट में है। ठीक है, जैसे कि यहाँ पर किलोमीटर में दे रखा है और मीटर में पूछ रहा है, भाई दूसरी यूनिट में पूछ रहा है ना, तो इसका सबसे ज़्यादा ध्यान रखना है आपको कि यूनिट को अलग अलग है तो समान कर लीजिए। अब देखिए मैं आपको बता देता हूँ, जैसे कि कोई यूनिट आपकी किलोमीटर में है और उसे आपको चेंज करना है मीटर में। किलोमीटर को आप मीटर में चेंज करेंगे तो किलोमीटर से आप मीटर में चेंज करेंगे तो किलोमीटर तो बड़ी यूनिट है और मीटर छोटी, तो बड़ी यूनिट से जब आप छोटी यूनिट में जाएंगे तो छोटी संख्या ऊपर रखेंगे पाँच, बटे में रखेंगे अठारह। ठीक है, बड़ी से ये छोटी में चेंज कर रहे हैं आप। अगर छोटी यूनिट को बड़ी में चेंज करें, जैसे मीटर को आप चेंज करें किलोमीटर में, ठीक है, छोटी यूनिट से आप बड़ी में जा रहे हैं। पहले क्या हुआ था कि बड़ी यूनिट से आप छोटी में आए थे, अब छोटी से बड़ी में जा रहे हैं। जब बड़ी में चेंज करेंगे तो बड़ी संख्या ऊपर आ जाएगी अठारह और बट्टे में आ जाएगा पाँच। ठीक है, जब छोटी यूनिट में बदलेंगे तो छोटी संख्या ऊपर और बड़ी यूनिट में बदलेंगे तो बड़ी संख्या ऊपर। बात क्लियर हो गई। अब कर लीजिए इसको, कितने की चाल है आपकी? आपकी चाल है चौवन की। ठीक है, चौवन की चाल है। जब चौवन की चाल है और हमें चेंज करना है किसमें, देखिए ये घंटे में है, ये मीटर में, तो क्या करेंगे, घंटे को मिनट में बदला, मतलब किलोमीटर को मीटर में बना लें, तो छोटी यूनिट में चेंज करेंगे ना, ये तो किलोमीटर में है। अब हम छोटी यूनिट में चेंज करेंगे तो छोटी में चेंज करेंगे तो कितने से गुना कर देंगे, पाँच बट्टे अठारह से। भाई बड़ी से छोटी में जा रहे हैं, जब छोटी में जा रहे हैं तो पाँच बट्टे अठारह। ठीक है, खत्म प्रश्न। अठारह से काट देंगे चौवन को, अठारह तरीका चौवन होता है, और तीन का गुना कर देंगे पाँच से तो कितना हो जाएगा पंद्रह, तो पंद्रह मीटर पर सेकेंड, ये आपका आंसर हो गया। ठीक है, पंद्रह मीटर पर सेकेंड। ये हमने क्या किया था, किलोमीटर पर घंटे से मीटर पर सेकेंड में ले लिया, क्योंकि यूनिट समान करनी थी। अब हमारी यूनिट होगी समान। ठीक है, यूनिट होगी समान। अब ये कितने का निकल गया भाई, पंद्रह मीटर एक सेकेंड में। प्रति सेकंड का मतलब क्या है, एक सेकंड में कितनी, पंद्रह मीटर। जब एक सेकंड में पंद्रह, तो ये पूछ रहा है एक मिनट, और एक मिनट में कितनी सेकंड, साठ, साठ सेकंड। जब एक सेकंड में पंद्रह तो साठ सेकंड में कितना, साठ से गुना कर दो, पंद्रह छिक्के नब्बे होता है।
और एक ये जीरो, मतलब 900 मीटर। तो एक मिनट में कितनी दूरी तय करेगा? 900 मीटर की दूरी तय करेगा। 900 मीटर दे रखा है सी ऑप्शन में। ये आपके प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब है। अब देखेंगे हम अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, एक व्यक्ति कार द्वारा नगर ए से नगर बी तक बहत्तर किलोमीटर पर घंटे की चाल से जाता है। वह नगर बी से नगर ए तक 48 किलोमीटर पर घंटे की चाल से वापस लौटता है, तो पूरी यात्रा में उसकी औसत चाल कितनी है? याद रखिए क्या पूछ रहा है आपसे, आपसे पूछ रहा है औसत चाल, ठीक है, औसत चाल। और देखिए पहले थोड़ा सा समझ लीजिए, जैसे कि नगर ए से और ये नगर बी तक की कोई दूरी है, ठीक है, इस दूरी को पहले तो वो तय करेगा ऐसे जाएगा, कितने की चाल से जा रहा है, बहत्तर की से, फिर वापस लौट के आ रहा है कितने की चाल से भाई, अड़तालीस की चाल से, बहत्तर की चाल से जा रहा है और फिर क्या कर रहा है, अड़तालीस की चाल से वापस लौट रहा है। तो एक ही दूरी को उसने दो बार तय किया, कितनी बार तय किया भाई, दो बार, एक बार गया फिर एक बार वापस आया, कितनी बार तय किया, दो बार तय किया उसने एक ही दूरी को, ठीक है। अब पहले वाली जो दूरी है उसे क्या मान लीजिए आप, एक्स, दूसरी वाली दूरी को क्या मान लीजिए आप, वाई। समझ में आई बात, मतलब एक बार गया उसे एक्स मान लो और जो दूसरी बार वापस लौटा उसको वाई मान लेते हैं, और बटे में क्या आएगा, दोनों को हम जोड़ देते हैं, मतलब एक्स प्लस वाई। यही आपका औसत चाल का फॉर्मूला है। ये फॉर्मूला देखिए कब है, जब एक ही चाल को वो दो बार तय कर रहा है। भाई यहाँ से ए नगर ए से नगर बी तक की जो दूरी है वो तो समान है, स्थिर है, इसको दो अलग अलग चालों से तय किया। अगर कभी ये कह दे तीन बार तय करता है, कोई कोई प्रश्न ऐसा आता है जिसमें तीन बार तय करता है, एक बार जाएगा एक बार आएगा फिर जाएगा, इस तरीके से दूरी तीन बार तय हो गई। अब यहाँ पर दो बार तय हो रही है तो यहाँ पर दो आ गया, अब तीन बार तय होती तो उसका फॉर्मूला फिर अलग बनता है, ठीक है। पहले इसको समझ लीजिए, ये आ गया दो इंटू एक्स क्या है दोस्तों आपकी बहत्तर हो गया, बहत्तर, वाई कितना हो गया अड़तालीस, और बटे में क्या है, बटे में एक्स और वाई दोनों को जोड़ देंगे तो बहत्तर और अड़तालीस को जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, दो और आठ दस का जीरो, कैरी का वन, सात और चार ग्यारह, कैरी का वन जोड़ देंगे तो बारह, ये हो गया एक सौ बीस, ठीक। अब इसको कटा लेंगे, आपके प्रश्न का आंसर आ गया बारह एकम बारह, बारह छिंग बहत्तर, ये जीरो दस बार में कटा, बारह एकम बारह कटा ये जीरो, बारह छिंग बहत्तर कटा। अब यहाँ पर क्या दस, दो से दस कटेगा भाई पाँच बार में, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए क्या होगा, इनका गुना कर लीजिए, इनका गुना छः अट्ठे अड़तालीस का आठ आ जाएगा, छः अट्ठे अड़तालीस का आठ, छः अट्ठे अड़तालीस का आठ, कैरी का चार रहेगा, और छः चौके चौबीस, चौबीस में क्या करेंगे, कैरी का चार हम जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा, छः चौके चौबीस, चौबीस में कैरी का चार जोड़ देंगे तो अट्ठाईस, ठीक है, अट्ठाईस हो गया ये। अब क्या करेंगे, इसमें हम क्या करेंगे, दस से डिवाइड, पाँच से डिवाइड करेंगे, कितने से, पाँच से डिवाइड, पाँच से डिवाइड कर दो, पाँच पच्चे पच्चीस, तीन बचेगा, आठ जोड़ देंगे अड़तीस, पाँच सत्ते पैंतीस, अड़तीस में से पैंतीस तक गया, अब तीन बचेगा जाएगा नहीं तो दशमलव हो जाएगा, कितना हो जाएगा साठ, तीन बचाना यहाँ पे जाएगा नहीं, दस तीस हो जाएगा तो पाँच छः के तीस, तो सत्तावन दशमलव छः किलोमीटर आ जाएगा, सत्तावन दशमलव छः किलोमीटर पर घंटा। ये आपका आंसर आ गया सत्तावन दशमलव छः, सत्तावन दशमलव छः दे रखा है बी ऑप्शन में। ये आपके प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब है। उम्मीद करूंगा कि प्रश्न सभी को अच्छे से समझ में आ गया है। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, राम अपने घर से विद्यालय तीन किलोमीटर पर घंटे की चाल से जाने पर पाँच मिनट देरी से पहुंचता है। यदि वह चार किलोमीटर पर घंटे की चाल से चले तो विद्यालय के समय से पाँच मिनट पहले पहुंच जाता है, तो उसके घर से विद्यालय की दूरी कितनी है? इसके लिए जो फॉर्मूला है मैं आपको बता देता हूं, ए गुने बी बट्टे में रहेगा ए और बी, जो बड़ा है उसमें से घटा दीजिए, मतलब अंतर कर दीजिए, ठीक है। ये आपका फॉर्मूला रहेगा। ये प्रश्न बहुत अधिक बार पूछा जाता है, बहुत बार ये प्रश्न पूछा जाता है कि पाँच मिनट पहले पहुंच जाता है इतने की चाल से जाएगा, और इतने की चाल से जाएगा तो पाँच मिनट लेट पहुंचेगा, या कोई भी अधिक समय दे सकता है, तो ये बार बार प्रश्न आता है। तो आपका ए क्या हो जाएगा, तीन किलोमीटर की चाल से जा रहा है, ठीक है, गुने बी कितना हो जाएगा, क्या चार किलोमीटर की चाल से जा रहा है, ठीक है, बटे में क्या आ जाएगा ए और बी दोनों का अंतर, तो चार और तीन का अंतर एक हो गया भाई, ठीक है, चार और तीन का अंतर कितना हो गया, एक हो गया। क्लियर है। अब देखिए यहाँ पर क्या कह रहा है, यहाँ पर कह रहा है कि चार किलोमीटर चाल से चले तो विद्यालय के समय से पाँच मिनट पहले पहुंच जाता है, तो उसके घर से विद्यालय की दूरी कितनी है। अब बताइए इस प्रश्न में कुछ बचा? इस प्रश्न में तो कुछ अब बचा ही नहीं है, ठीक है, इस प्रश्न में कुछ भी नहीं बचा। अब जिन बच्चों को ये प्रश्न करना आते हैं उन्होंने अभी तक कर भी दिया होगा, क्योंकि प्रश्न में कुछ बचा ही नहीं है। भाई आपने पहले वाली दूरी भी लिख दी और दूसरी वाली भी लिख दी, अंतर भी लिख दिया। अब क्या करना है आपको, भाई आपको जो समय दिया गया बस वो जोड़ देना। पहले पाँच मिनट देरी से पहुंच रहा था, अब पाँच मिनट अधिक ले रहा है, तो पाँच और पाँच कितना समय हो गया भाई, दस का समय हो गया। कितना समय हो गया, दस का समय हो गया। इसको क्या करेंगे, साठ से डिवाइड कर देंगे, क्योंकि एक मिनट में साठ सेकेंड होते हैं, साठ से इसमें डिवाइड कर दीजिए, बस बात प्रश्न खत्म हो गया। क्लियर। देखिए कैसे, यहाँ पर मैं इसे कटा लूंगा, ये कटेगा दस एकम दस और दस से कटेगा ये छः बार में, तीन चौके बारह, बारह का गुना एक से करेंगे तो बारह ही रहेगा, बटे में एक का गुना छः से करेंगे छः ही रहेगा, और छः से बारह में डिवाइड कर देंगे दो बार जाएगा। तो उसके घर से विद्यालय की दूरी कितनी है, दो किलोमीटर की दूरी है। बी ऑप्शन सही हो गया। ठीक है, सभी की समझ में आ गई बात। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, दो साइकिल सवार बराबर दूरी 15 किलोमीटर पर घंटे तथा 16 किलोमीटर पर घंटे की चाल से तय करते हैं। यह दूरी तय करने में एक सवार को दूसरे सवार से 16 मिनट अधिक लगते हैं, तो यह दूरी कितनी है? भाई कर सकते हैं कि नहीं? अभी अभी मैंने क्या बताया आपको, ए गुने बी बट्टा में ए और बी का अंतर, जो बड़ा हो उसको घटा देंगे। ठीक है, ए आपका कितना है, पंद्रह है, और बी आपका कितना है, सोलह है, पंद्रह है और बी सोलह है, बट्टे में दोनों का अंतर एक आ जाएगा। गुने मैंने क्या बताया, जो समय दे रखा उसको जोड़ देंगे। यहाँ पर सोलह मिनट का समय ले रहा है, सोलह मिनट अधिक से तो सोलह रख देंगे, डिवाइड कितने से कर देंगे, साठ से कर देंगे। बिल्कुल पहले के प्रश्न की तरह बचा ही क्या है इसमें। अब काट लो इसे भाई, भाई कटा लो ना इसे, अब ये कटेगा, देखिए मैं यहाँ पर कटा दूँ इसको, पंद्रह चौके साठ और चार चौके सोलह और सोलह चौका चौंसठ, बस ख़त्म। चौंसठ किलोमीटर आपके पहले ऑप्शन में दे रखा है। तो यह दूरी कितनी है भाई? यह जो दूरी है वो चौंसठ किलोमीटर की है। खत्म हुआ प्रश्न। अब देखेंगे हम अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, ए तथा बी किसी एक ही दूरी को 9 किलोमीटर तथा 10 किलोमीटर की चाल से तय करते हैं। यदि ए द्वारा लिया गया समय बी द्वारा लिए गए समय से 36 मिनट अधिक है तो दूरी कितनी है? भाई दूरी कितनी है अब तो निकाल लेंगे। मैंने क्या बताया, ए गुने बी बट्टा ए और बी का अंतर, ठीक है, ए गुने बी और ए बी का अंतर। ए कितना भाई आपका 9 किलोमीटर है, बी कितना है आपका 10 किलोमीटर है, दोनों का अंतर करेंगे एक आ जाएगा। 36 मिनट अधिक ले रहा है तो समय लिख दीजिए 36 मिनट का। डिवाइड कितने से करेंगे भैया, 60 से करेंगे। बार बार बता रहा हूँ इस चीज़ को मैं। 10 से 60 को कटाएंगे, 10 से 60 को कटाएंगे 6 बार में कट जाएगा, और 6 से 36 6 बार में कट जाएगा, नौ छः के चौवन हो जाएगा, आंसर आ गया चौवन, नौ छः के चौवन, ठीक है, नौ छः के चौवन, ये आपका आंसर आ गया। चौवन दे रखा बी ऑप्शन में। बताइए इतना बड़ा प्रश्न और इतने छोटे तरीके से आप सॉल्व कर देंगे तो आप एग्जाम में कितना समय लेंगे करने के लिए? मेरे ख्याल से बस पाँच सेकंड का प्रश्न है ये। कितने सेकंड का? पाँच सेकंड से ज़्यादा का समय नहीं लगना चाहिए। प्रैक्टिस कर लीजिए आप इसकी खूब। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, तीन कारों की चाल दो तीन चार के अनुपात में है, ठीक है, समान दूरी में तय करने के लिए इन कारों द्वारा लिए गए समय में अनुपात होगा। समय का अनुपात पूछ रहा है, किसका? समय का अनुपात। तो समय बराबर क्या होता है? दूरी बट्टे चाल होता है, ठीक है, दूरी बट्टे चाल। अनुपात भैया देखिए आपको जो दे रखा है दो तीन चार के अनुपात में दे रखा है, तो आप क्या करेंगे, इसको बट्टे में लिखेंगे एक बट्टा दो अनुपात एक बट्टा तीन अनुपात एक बट्टे चार, ठीक है। आपके पास जो तीन कारों की चाल का अनुपात है वो तीन चार है ना, तो इसको क्या करेंगे, एक बट्टे दो, एक बट्टे तीन और एक बट्टे चार में लिख लेंगे, ठीक है। समान दूरी में तय करने के लिए इन कारों द्वारा लिए गए समय का अनुपात क्या होगा? अनुपात कभी भी बट्टे की फॉर्म में नहीं होता, ठीक है। अब इसको सही फॉर्म में बना लीजिए, दो तीन चार का आप एलसीएम लेंगे तो एलसीएम आ जाएगा बारह। अब दो से बारह को कटाइए छः बार में, छः का पे एक से करेंगे छः, तीन से बारह को कटाइए चार बार में, चार का पे एक से करेंगे चार, और चार से बारह को कटाइए तीन बार में, तीन का पे एक से करेंगे तीन, तो छः चार तीन ये आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। समय का अनुपात कितना हो जाएगा, छः चार तीन, छः चार तीन दे रखा है डी ऑप्शन में, ये आपके प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब है। उम्मीद करूंगा जितने भी प्रश्न कराए हैं सभी आपको अच्छे से समझ में आ गए होंगे, किसी भी प्रश्न में आपको कोई समस्या नहीं होगी, ठीक है दोस्तों। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।